हेलो एवरीवन, मैं हूं अनुराग और आप मेरे साथ देख रहे हैं लर्निंग लैब चैनल। तो जो आज हमारे पास शॉट है कुछ इस तरीके का शॉट होने वाला है। ऑलरेडी हमने वायर रिमूवल के ऊपर दो से तीन ट्यूटोरियल कर चुके हैं, लेकिन आज का ट्यूटोरियल थोड़ा सा डिफरेंट होने वाला है। कैसे आप बहुत ही कम टाइम में वायर को रिमूव कर सकते हैं वो हम आज देखने वाले हैं। अगर आपका टाइम कम है तो कैसे कर सकते हैं, अपने वर्क को कैसे स्पीडअप कर सकते हैं वो देखने वाला देखने वाले हैं। तो एक चीज़ मैं यहाँ पे मेक श्योर करना चाहता हूँ, अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो आप रिग्रेट फील नहीं करेंगे, कुछ नया ही सीख के जाने वाले हैं। मेरा हर ट्यूटोरियल दूसरे ट्यूटोरियल से डिफरेंट होता है, कुछ ना कुछ आप नया सीखते हैं, तो इसमें भी हम कुछ नया ही सीखने वाले हैं। चलिए आज का देख लेते हैं हमारे पास टास्क। अगर हम अपने शॉर्ट को प्ले करते हैं तो यहाँ पे मेरे टास्क होने वाले ये दो वायर्स हैं जो मुझे यहाँ से रिमूव रिमूव करने हैं। और यहाँ पे जो आउटपुट है मैंने पूरा तो वर्क नहीं किया, तो थोड़ा सा वर्क मैंने यहाँ पे किया हुआ है। देखिए यहाँ से पूरी तरीके से इन वायर्स को मैंने रिमूव कर लिया हुआ है। करेक्टर पर से थोड़ी सी वायर्स हमारी रिमेनिंग रह गई हैं, अदरवाइज पूरे की पूरी जो यहाँ से वायर्स हैं मैंने यहाँ से रिमूव करी। कैसे रिमूव करी हैं वो सारी चीज़ें मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो इसमें जो हम पेंट का यूज करेंगे उसके साथ हम ट्रैक का भी यूज करने वाले हैं। यहाँ पे ओनली आपको टू नोट्स दिखाई देंगे जिनके ऊपर हम वर्क करने वाले हैं। तो कैसे वर्क करेंगे स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें मैं आपको दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले मैं लेता हूँ अपने ओरिजिनल फुटेज को, साइड में कॉपी हम पेस्ट कर लेते हैं। देखिए अब जो भी हम वर्क करेंगे इसके ऊपर हम वर्क को परफॉर्म करने वाले हैं। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, इस पार्ट को ट्रैक करना है और ट्रैक करने के बाद हम जो काम करेंगे वो स्टेबलाइज के ऊपर करेंगे, जिससे आपका जो आउटपुट होता है काफ़ी बढ़िया आ जाता है। तो यहाँ पे हम जाते हैं नोट्स में, ट्रांसफॉर्म में जाना है और हमें लेना है एक ट्रैकर नोट। ट्रैकर नोट को यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दें। देखिए ये मेरा हो गया ट्रैकर नोट। अब देखिए अब जिस पार्ट के लिए मुझे ट्रैक करना है यार वायर रिमूव करनी है, ये वाली मुझे एक वायर यहाँ से रिमूव करनी है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो मैं क्या करूंगा, पर्टिकुलर इस पार्ट का एक ट्रैक निकालूंगा, उसके बाद वर्क करने वाला हूं। तो आज जो हम ट्रैक यूज करने वाले, हम मोका ट्रैकर का यूज करने वाले हैं। तो ये कैरेक्टर जो है हमारे जो ट्रैकर है उसको डिस्टर्ब कर सकता है, इसलिए हम थोड़ा सा अवॉइड करेंगे कि हम इस कैरेक्टर का यूज ना करें ट्रैकर निकालते हुए। और एक चीज़, ये वायर बहुत पतली है इसलिए हमारे ट्रैकर को डिस्टर्ब नहीं कर लिए। चलिए एक रोटो इसके अकॉर्डिंग ड्रॉ कर लेते हैं। ऐसे मैं एक रोटो ड्रॉ कर लेता हूं अपना। तो ये एक रोटो हमने ड्रॉ कर लिया। नेक्स्ट स्टेप क्या होने वाला है, आपको एक लेयर क्रिएट करनी है और अपने बेजियर को जो भी रोटो ड्रॉ के लेयर के अंदर डाल देना है। ओके, और यहाँ से आपको ट्रैकर में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको थर्ड ऑप्शन मोका ट्रैक का मिलता है, यहाँ पे आ जाए। आप थोड़े बहुत चेंजेस यहाँ पे करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अदरवाइज कोई भी रिक्वायरमेंट मुझे नहीं लग रही कि यहाँ पे करने की ज़रूरत है, तो इसलिए मैं डायरेक्टली इसको ट्रैक करना वा, करने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ट्रैक पे क्लिक कर देना है। ट्रैक पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा यहाँ वेट करना है।
देखिए अभी मैं ट्रैक पे क्लिक कर रहा हूँ, देखिए मेरा ट्रैकर कुछ इस तरीके का आ गया। अभी मैंने यहाँ पे स्टेबलाइज किया है, इसको थोड़ी देर के लिए हम ऑफ कर देते हैं। देखिए ऐसा कुछ हो गया है, हमारा ट्रैकर हमें मिल गया है। ओके, वापस से आते हैं फर्स्ट फ्रेम पे। अभी हम चेक कर लेंगे हमारे ट्रैकर की क्वालिटी कैसी है। तो आपको यहाँ पे आना है, एक्टिव लेयर कर सकते हैं या पर्टिकुलर, देखिए लेयर वन है यहाँ पे मेरी, तो मैं यहाँ पे लेयर वन कर सकता हूँ। अदरवाइज सबसे बेस्ट है आप एक्टिव लेयर करें, जो भी लेयर आप सेलेक्ट करेंगे वो ट्रैकर हो जाए। तो ये हमारा स्टेबलाइज फुटेज हो गया। देखिए अभी आप देख पाए कितना सारा फुटेज में मूवमेंट था, लेकिन अभी आप एक नज़र पाएंगे, नज़र से देख पाएंगे पूरी तरीके से सॉरी स्टेबलाइज होके आ गया है। ओके, तो यहाँ पे जो ट्रैकर था वो पार्ट कंप्लीट हो गया। अभी हमें एक पेंट नोड लेना पड़ेगा। इसके लिए आपको नोट्स में आना है, नोट्स में आने के बाद आपको सिलाउट में आना है, सिलाउट में आने के बाद आपको सर्च करना है एक पेंट नोड। तो हमने यहाँ पेंट नोड लिया, इसको यहाँ से कर लें कनेक्ट। ओके, ये हमने कनेक्ट कर लिया। देखिए अभी आपको आना है अपने ऑब्जेक्ट लिस्ट में। आप मैं मेरी ऑब्जेक्ट लिस्ट यहाँ पे है, मैं भी आपकी कहीं और यहाँ पे साइड में हो सकती है, तो यहाँ पे आपको देखना है। उसके बाद आपको क्या करना है, ट्रैकर में आना है, जो ये लेयर है इसको सेलेक्ट करना है और करना है कंट्रोल सी, मतलब इसको कॉपी करना है। यहाँ आना है ऑब्जेक्ट लिस्ट में और यहाँ करके पेस्ट कर देना है। अभी मैंने देखिए इसको यहाँ पेस्ट कर दिया है। अभी इस ट्रैकर से हमें ज़्यादा लेना देना है, इसको आप साइड में रख दें। अभी जो भी वर्क होने वाला है हमारा पेंट भी होने वाला है। देखिए अभी वापस से हम प्ले कर देते हैं, ऐसा दिख रहा। अभी सेम ट्रैकर को मुझे सेलेक्ट करना है, ऑलरेडी हमने सेलेक्ट कर रखा है एक्टिव लेयर, यहाँ पे एक्टिव लेयर कर देना है। अभी प्ले अराउंड करके देखें तो ये ट्रैकर हमारा यहाँ पे अप्लाई हो गया है। अभी हमको यहाँ से पेंट करना है। तो पेंट करने के लिए कुछ ही फ्रेम्स हम पेंट करके मैं आपको दिखाने वाला हूँ, लेकिन जो कॉन्सेप्ट है इसका वो पूरी तरीके से आपका क्लियर हो जाने वाला है। देखिए इसको पेंट करने के लिए हम लास्ट से स्टार्ट कर सकते हैं या स्टार्ट कर सकते हैं। तो हमें ट्राई करना है जहां पे हमें मैक्सिमम रेफरेंस मिलता है वहां से हम इसका ट्रैकर को सॉरी इस वायर को रिमूव करना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले मुझे क्या करना है, पर्टिकुलर जो फर्स्ट फ्रेम है वहां इस वायर को रिमूव कर लेना है। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आते हैं हम क्लोन टूल में और इसकी जो बेसिक सेटिंग है वो आपको कर लेनी है। बेसिक सेटिंग कौन सी करनी है, यहाँ पे अल्फा ऑन कर लेना है। ओके, यही हो गया। अभी देखिए अल्फे को आ, सॉरी अल्फा हमने ऑन कर लिया है, ये कंपलसरी आप भी ऑन कर लें। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आ जाएं, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है सोर्स मैच मूव। अभी तक हम नहीं करते थे, आपको क्लिक कर लेना है सोर्स मैच मूव में। आपने क्लिक कर दिया, देखिए मैंने यहाँ स्टेबलाइज किया है, यहाँ मैंने किया है सोर्स मैच मूव। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। ओके, अभी जो पेंट करने वाला हूँ फर्स्ट फ्रेम पे पेंट करने वाला हूँ, तो मैं क्या करता हूँ ऑन ऑफ भी कर सकते हैं, लेकिन अभी हमें कहाँ से जाना है, नेक्स्ट जाता हूँ यहाँ पे। अब देखिए मैं ऑन ऑफ करूँगा, पूरी तरीके से मैच है, मुझे यहाँ मैच करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ब्रश के साइज को छोटा करते हैं, कैप्स लॉक के थ्रू आप देख सकते हैं। मैं एक फ्रेम और नेक्स्ट करता हूं, इस फ्रेम से मैच करवाते हैं, देखिए पूरी तरीके से आपको मैच होके आ रहा है। तो ये क्या रिमूव करना है, मुझे ये वायर रिमूव करनी है, ओनली ऑन ओनली सिर्फ यहाँ पे आपको ड्रॉ कर देना है, ऐसा सिर्फ ब्रश घुमाना है। बाकी सारी चीज़ें ऑटो ऑटोमेटिकली सिलाउट में जो हमने ट्रैक निकाला है उसकी मदद से हमें मिल जाती हैं। देखिए अभी मैं क्या करता हूँ, इसको रिमूव कर देता हूँ, तो यहाँ से ऐसा कुछ हम रिमूव कर पा रहे हैं। थोड़ा बहुत आप एरो कीज की मदद से आपको लग रहा है कि आपका नहीं मैच है तो इसको मैच करवा सकते। देखिए अभी इस पार्ट के लिए मेरे को रेफरेंस नहीं मिल रहा, मैं थोड़ा सा और आगे का फ्रेम एक ले लेता हूँ। नेक्स्ट फ्रेम पे चलता हूँ, अभी कैप्स लॉक ऑन करते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा रेफरेंस मिल रहा और नेक्स्ट फ्रेम पे देखेंगे इसको, यहाँ पे देखिए पूरी तरीके से अभी वापस से रेफरेंस मिल रहा है। तो इसको ब्रश को साइज को छोटा करते हैं, वापस से हम पेंटिंग स्टार्ट कर देते हैं। देखिए इतना सा साइज मैंने पेंट कर लिया। अभी मुझे क्या करना है, पर्टिकुलर इस पार्ट के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, नॉर्मल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप रीसेट कर दें, ओके, और इसको नॉर्मली पेंट करके हटा दें। तो देखिए इतना सा पार्ट वन और टू करेंगे, यहाँ से मैंने वायर्स को वायर को जो ये हमारी वायर थी उसको रिमूव किया। अभी मुझे पेंट क्या किसमें करना है, नेक्स्ट फ्रेम में। तो अभी मैं आता हूँ अपने नेक्स्ट फ्रेम पे आ गया हूँ। अभी मुझे क्या करना है, बैक को फ्रेम करना है, ओके। और ये देखिए चेंज हो गया क्योंकि हमने यहाँ पे ऑफसेट थोड़ा सा कर दिया था, इसको रीसेट कर लेते हैं। तो देखिए सब कुछ मैंने यहाँ पे आपको रीसेट कर लेना है वापस से। यहाँ पे हमें सोर्स करना है और यहाँ पे हम रिलेटिव करेंगे, ओके, ये सिलेक्ट करेंगे, सोर्स टू मैच मूव करेंगे और ये कर लेंगे। तो जो ये सेटिंग है आपको डिफॉल्ट रखनी है सारी चीज़ें। अगर आपके यहाँ पे कुछ चेंजेस लग रहे हैं तो आप इनको जाके रीसेट कर दें, ओके। अभी देखिए मैं रेफरेंस कहाँ से ले रहा हूँ, मैं पेंट करने वाला हूँ 1091 पे रेफरेंस लूंगा 1090 से। वापस से देखिए कैप्स लॉक के थ्रू कर सकते हैं। एक सेटिंग और हम यहाँ पे करना भूल गए थे, जो यहाँ इनपुट है इसको आप आउटपुट कर लें। वापस से अब इस बटन को ऑन ऑफ करें या कैप्स लॉक प्रेस करें। देखिए पूरी तरीके से मैच है तो हमें कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ओनली ब्रश के साइज को थोड़ा सा इंक्रीज कर लें, इसको पेंट करते हुए चले जाना है जितना पार्ट मैंने रिमूव किया है। यहाँ तक हमने रिमूव करा हुआ है। अभी देखिए नेक्स्ट फ्रेम पे जाते हैं, कोई करने की जरूरत नहीं है, वापस से आए, सिर्फ आपको ब्रश चलाना है, कुछ भी नहीं करना है। ये जो टेक्निक है काफ़ी अच्छी है यार, अगर आप इसको देख पाएंगे बहुत अच्छी है। लेकिन बहुत ही कम टाइम में आपको मैं पाँच से दस फ्रेम यहाँ पेंट करके दिखाता हूँ, बाकी कि आप घर पे प्रैक्टिस करिएगा। जो फुटेज है वो मिल जाने वाली है आपको। और यहाँ से हम कुछ ले लेते हैं ऐसा। नेक्स्ट फ्रेम जाते हैं, अगर यहीं पे मैं अगर ट्रैक नहीं करता तो मुझे बार-बार इसको मैच करना पड़ता, लेकिन मैंने जो यहाँ पे काम किया मैंने इसको पहले से ट्रैक कर लिया तो मुझे कोई भी मैच करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है।
ओनली और ओनली मैं ब्रश को चला रहा हूँ यहाँ पे, आप जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये हो गया मेरा कुछ फ्रेम्स। तो देखिए यार यहाँ पे आप सात अठारह हुआ है, आप एक बार पीछे जाइएगा, आप देखिएगा जो मैंने चार पांच फ्रेम पेंट किया है इसमें मुझे कितना टाइम लगा है। आगे के फ्रेम भी मैं कंटिन्यू कर सकता हूँ। चलिए एक दो फ्रेम और आपको करके दिखा देता हूँ। मैं ब्रश के साइज को थोड़ा सा इंक्रीज करता हूँ, यहाँ पे मैं इसको ले लेता हूँ। ओके, तो ऐसा कुछ देखिए मैंने पेंट कर लिया। देखिए एक बार आप टाइम पे नज़र डालिए कितने कम टाइम में हमने इतना सारा पेंट मैंने परफॉर्म किया कुछ फ्रेम्स का। ओके, तो जैसे कि आप देख रहे हैं अभी मैंने पाँच से छः फ्रेम यहाँ पे पेंट कर लिया। अभी मुझे क्या करना है, एक पार्ट के लिए तो मैं ट्रैकर अप्लाई कर पा रहा हूँ, मुझे अगर इस पार्ट के लिए ट्रैकर को अप्लाई करना है तो कैसे करेंगे, एक चीज़ अब और दिखा देता हूँ आपको। तो वापस से क्या करना है आपको, देखिए अभी यहाँ के लिए अगर देखेंगे यहाँ तो मैच हो रहा, अगर यहाँ के लिए देखेंगे ना तो पेंट को सिलेक्ट कर लेते हैं, वापस आ जाते हैं तो ये पार्ट थोड़ा सा आपको मैच नहीं लगेगा। यहाँ पार्ट जो है अगर यहाँ पे आ जाते हैं तो ये पार्ट आपका मिसमैच होने लगेगा, जबकि ये वाला पार्ट आपका पूरी तरीके से मैच होने वाला है। तो आपको क्या करना है, इस पार्ट के लिए आपको ट्रैकर कैसे निकालना है और कैसे अप्लाई करना है वो वाली चीज़ें मैं दिखा देता हूँ। वापस से मैं आ जाता हूँ ट्रैकर में। देखिए अब इसको लेयर को ऑफ कर दें थोड़ी देर के लिए। मैं यहाँ पे देख लेता हूँ मैं कितना रेफरेंस ले सकता हूँ मैक्सिमम। तो फर्स्ट फ्रेम पे जो है सारा का सारा मैं ले सकता हूँ। यहाँ से वापस ट्रैकर में आते हैं, एक रोटो और मैं शेप यहाँ पे ड्रॉ कर लेने वाला हूँ। इसके लिए सबसे पहले क्या करें, एक लेयर क्रिएट कर ले। लेयर टू है, इसके अंदर जो भी है वो मैं ड्रॉ करने वाला हूँ। तो मैं ले लेता हूँ अपना एक ऐसा शेप ले लेता हूँ। ये हमारी होने वाली है शेप। ओके, शेप होने के बाद सिंपली यहाँ पे आना है, यहाँ पे शेप को सिलेक्ट करना है, ट्रैकर में आना है। यहाँ पे मैं तो कोई चेंजेस नहीं करने वाला हूँ, अगर आपको लगे तो आप चेंजेस कर सकते हैं। यहाँ पे मुझे सिंपली क्लिक कर देना है। अभी मैंने क्लिक किया है, देखिए देखिए ये पूरी तरीके से पार्ट ट्रैक होके आ गया। अभी स्टेबलाइज मोड में ऑलरेडी है। आप एक बार प्ले अराउंड करके देख सकते हैं जो आपका ट्रैकर है कैसा दिख रहा है। मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छे यहाँ पे ट्रैकर निकल गया। तो वापस से आते हैं। अभी लेयर टू को आपको कॉपी करना है, देन अपने सेम पेंट नोड में आना है। यहाँ आने के बाद ऑब्जेक्ट लिस्ट में जाना है, यहाँ पे कर देना है पेस्ट। तो ये अभी मेरी कौन से लेयर फाइव थी, तो नेक्स्ट जो हो गई है लेयर सिक्स हो गई है। जो भी लेयर आप सेलेक्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग यहाँ सेटिंग हो जाएगी। अभी तक ये वाली पार्ट मैच हो रहा था, अभी हम देखिए ये लेयर सेलेक्ट करते हैं, ऑलरेडी स्टेबलाइज है, वापस से हम कर देते हैं प्ले। अभी देखिए ये वाला पार्ट जो है पूरी तरीके के मैच होके आ रहा है, यहाँ का मैच नहीं है, ये वाला पार्ट हमारा मैच हो रहा है। तो इसको कैसे पेंट करेंगे, अभी देखिए मैक्सिमम रेफरेंस हम चेक करेंगे कौन से फ्रेम में हमें मिल रहा है। तो मैं अगर फर्स्ट से चालू करता हूँ, यहाँ तक का रेफरेंस ले लेता हूँ और उसके बाद इसको हम पेंट करना स्टार्ट कर सकते हैं। ओके, तो फर्स्ट फ्रेम पे आते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा रेफरेंस मिल रहा, थर्ड में, तो यहाँ से फर्स्ट फ्रेम में मैं यहाँ से रेफरेंस लेने वाला हूँ। ओके, एक दो, अभी वापस से आते हैं कैप्स लॉक। ये देखिए पूरी तरीके से आपको मैच मिल जाएगी, कोई भी काम यहाँ पे आपको करने की ज़रूरत नहीं है। ओनली ब्रश लेना है और यहाँ पे टिप करके चला देना है। इसके पहले एक्चुअली मैं फ़ोटोशॉप यूज करता था, लेकिन ये वाली जो टेक्निक लग रही है ये वो आपको फ़ोटोशॉप या अदर सॉफ्टवेयर में नहीं मिलती, तो ये काफ़ी बेहतरीन है। काम भी बहुत फास्ट इसमें से आपका हो जाने वाला है। थोड़ा सा प्रिसाइज रखें और देख के करें। अब देखिए एक फ्रेम हमने कितना जल्दी यहाँ से रिमूव किया है। अगर आप इसकी क्वालिटी की बात करें तो पूरी तरीके से आपको ये मैच होके आने वाला है। तो वापस जाते हैं नेक्स्ट फ्रेम पे। अब नेक्स्ट फ्रेम से रेफरेंस हम कहाँ से लेंगे, हम फर्स्ट फ्रेम से लेंगे। वापस से आपको ये सब कुछ रीसेट कर देना है। ओके, अब मैं बैकवर्ड से एक ले लेता हूँ। वापस से कैप्स लॉक प्रेस करके आप चेक भी कर सकते हैं, अगर नहीं चेक करना चाहते तो कोई बात नहीं, ओनली आपको क्या करना है, इसको ऐसा रिमूव कर लेना है। अभी चलते हैं हम नेक्स्ट फ्रेम पे। आप चेक करना चाहें, थोड़ा सा आपको मिसमैच लग रहा है तो एरो की से मैच भी कर सकते हैं, अदरवाइज सिंपली आपको यहाँ से पेंट करते रहना है ऐसा। तो अभी इस पार्ट के लिए तो मैंने नहीं किया है, जितने पार्ट का मेरे पास है उस पार्ट को हम थोड़ा सा पेंट कर लेते हैं। यहाँ से ले लेते हैं, ये पार्ट हो गया मेरा। अभी वापस से चलते हैं नेक्स्ट फ्रेम पे। ब्रश के साइज को यहाँ पे इंक्रीज करना पड़ेगा, वापस से हम पेंट कर लेते हैं, कोई भी हम यहाँ चेंजेस नहीं कर रहे हैं। ओके, वापस चलते हैं नेक्स्ट फ्रेम पे। देखिए ये प्रोसेस तो आपको फॉलो ही करना है, थोड़ा सा आप वेट करें, जो कॉन्सेप्ट है थोड़ा सा और मैं यहाँ पे को आगे कुछ चीज़ें दिखाने वाला हूँ। ओके, अभी वापस से जाना है नेक्स्ट फ्रेम पे। ये हमारा लास्ट फ्रेम था जिसमें पेंट किया था। अभी देखिए एक चीज़ देखिए, यहाँ पे थोड़ा सा मुझे मिसमैच दिख रही चीज़ें, तो अभी क्या करना है, इसको मुझे मैच करवा लेना है अपने अकॉर्डिंग। इसमें टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, अपने अकॉर्डिंग इसको थोड़ा सा मैच करवा लें, उसके बाद आप पेंट करते रहें, क्योंकि काफ़ी सारा हमें मूवमेंट देखने को मिल रहा है तो मे बी, लेकिन इतना ज़्यादा कोई भी चेंज नहीं होने वाले। देखिए ये फ्रेम हमने पेंट कर दिया है। आपका जो ट्रैकर होना चाहिए वो परफेक्ट होना चाहिए। देखिए कुछ फ्रेम्स मैंने यहाँ से भी वायर को रिमूव कर दिया। अभी स्टेबलाइज मोड को यहाँ से मैं नन कर देता हूँ और देखिए अभी ये प्ले अराउंड करके आप देख भी सकते हैं। तो यहाँ से कुछ ही फ्रेम मैंने यहाँ से ऐसा पेंट किया है और जो मैंने यूज किया है वो मैंने यूज किया है ट्रैकर के थ्रू यूज किया है, तो काफ़ी अच्छा ये हो जाता है।
हाँ, अभी तो बात हो गई इनकी, लेकिन क्या हो रहा है कि हमारा जो ये हाई करेक्टर के ऊपर भी यहाँ पे आ रहा है, देखिए यहाँ पे मेरा करेक्टर है और ये यहाँ पे करेक्टर के फेस के ऊपर भी आ रहा। तो इन चीज़ों को कैसे करना है, क्योंकि ये पर्टिकुलर जो बाहर के पार्ट हैं आपको ऑलरेडी समझ में आ गया होगा आपको कैसे रिमूव करना है। ओनली मैं दिखाने वाला हूँ अगर कैरेक्टर के ऊपर आ जाता है तो कैसे करना है। देखिए अभी फेस के लिए भी ट्रैकर निकाल सकता हूँ, बट जो मुझे लग रहा है कि यहाँ फेस के लिए ट्रैकर निकालने की जरूरत नहीं है। मैं क्या करता हूँ, कुछ फ्रेम्स आपको इस फेस के ऊपर से कैसे निकालना है वो मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ से फेस के ऊपर से कैसे क्लीन करना है वो मैं दिखा देता हूँ, क्योंकि जो फेस का पार्ट होता है काफ़ी टफ होता है किसी भी चीज़ को पेंट करने के लिए। तो कौन सा फ्रेम, यहाँ हमें पूरी तरीके से रेफरेंस मिल रहा है। मैं चेक करूंगा, देखिए यहाँ पे रेफरेंस मिल रहा है, यहाँ पे नहीं मिल रहा। तो मैं अभी कौन से फ्रेम से यहाँ पे आता हूँ और जो रेफरेंस लूंगा एक बैकवर्ड 1092 पे हम पेंट करने वाले हैं, रेफरेंस लेंगे 1091 से। ओके, अभी मुझे क्या करना है, इन दोनों लेयर्स को सिलेक्ट नहीं करना है। ओके, अभी मैं सिंपल से अपने अकॉर्डिंग ही पेंट करने वाला हूं। अभी हम वापस से आ गए मैनुअल पे, पूरी तरीके से अपने अकॉर्डिंग सेट कर लें इसको, थोड़ा सा डाउन करें। अभी देखिए अभी यहाँ पे स्केलिंग भी थोड़ी सी हो रही, तो सिंपली मैं यहीं से करता हूँ, स्केल कर लेता हूँ थोड़ा सा। अभी देखिए मुझे ये वाली जो एज है पर्टिकुलर यहाँ पे पेंट करना है, उसको मैच करवाना है, तो मैं पूरे पे ध्यान नहीं दूंगा, ओनली मेरा लास्ट एज मैच हो जाएगी तो मैं यहाँ पे इसको पेंट कर सकता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे हम इसको ब्रश के साइज को कम करके यहाँ पे कर देते हैं पेंट। अभी देखिए ये मेरा पेंट हो गया। अभी जाता हूँ नेक्स्ट फ्रेम पे, अभी देखिए वापस से मैच करवाएंगे। अभी देखिए स्केलिंग थोड़ी सी और कम करनी पड़ेगी। अभी वापस से आते हैं, यहाँ पेंट कर लेंगे। ये हो गया पेंट मेरा। यहाँ पे आ जाते हैं, थोड़ा सा इस पार्ट को भी पेंट कर लेते हैं। आपको देखना है कि करेक्टर के अंदर ही आप पेंट करें, बाहर की तरफ ना रखें। ओके, जब आप बीजी को पेंट करेंगे तो ये वाला पार्ट आपका क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ तक मैंने देखिए यहाँ से पेंट किया, अगर 1 और 2 प्रेस करेंगे तो ये वाला पार्ट रिमूव कर लिया। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, आपको सीक्वेंस पे ही काम करना है। देखिए ये कान का पार्ट है, यहाँ भी मैं क्लीन कर देता हूँ। अभी ये वाले पार्ट को भी क्लीन कर लें। देखिए कुछ चीज़ें तो हमारी ट्रैक से जब मूवमेंट वाली होंगी, जहाँ पे ट्रैक हो सकता है वो तो निकल आती हैं, बट जहाँ पे ट्रैक नहीं हो पाता है वहाँ पे हमें मैनुअल वर्क परफॉर्म करना पड़ता है। और वो परफॉर्म करने के पहले आपको कैसे सीख सकते हैं आप, आपको इसके लिए करनी पड़ेगी बहुत सारी प्रैक्टिस।
ओके, तो जो लास्ट क्लासेस ऑलमोस्ट जब मैंने बनाई थी, जो मैं अभी तक के सिलाउट के अंदर लास्ट क्लासेस की हैं, अगर उस क्लास को पूरी तरीके से आपने कंप्लीट करा होगा ना, तो ये वाला जो मैं क्लास करने वाला हूँ ये आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपने मेरी लास्ट क्लासेस नहीं देखी हैं और डायरेक्ट इसमें जंप कर रहे हैं तो मे भी ये कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। बट अगर मेरी लास्ट क्लासेस को आपने अगर एक बार में नहीं होता, आप दो, दो से तीन बार आपने प्रैक्टिस करी होगी तो यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। और जो फुटेजेस रहे, रहते हैं वो तो मैं आपको प्रैक्टिस के लिए दे ही देता हूँ, आप डिस्क्रिप्शन में चेक करें, वहाँ से आपको प्रैक्टिस के लिए मिल जाते हैं, तो वो चेक करिएगा। देखिए कितना ऑलमोस्ट जितना मेरी रिक्वायरमेंट थी मैंने उतने फ्रेम फ्रेम यहाँ पे पेंट कर दिए हैं। देखिए ये पार्ट मैंने फेस का भी रिमूव कर लिया है, तो ऐसे करके आप इसको कर सकते हैं। अभी यहाँ के पार्ट को भी मैं अगर इसको क्लीन कर लेता हूँ तो आगे के फ्रेम्स में मैं कर पाऊँगा। तो ऑलरेडी आपको पता है कि आपको क्या करना है। इस वाले पार्ट के लिए मेरा ट्रैकर ये है, तो ऑलरेडी इस लेयर को सेलेक्ट करें, एक्टिव लेयर कर लें। अभी देखिए पूरी तरीके से जो होने वाला है यहाँ से लॉक हो जाएगा। तो आप रेफरेंस लेके इसको भी पेंट कर सकते हैं जहाँ जहाँ आपको पेंट करना है, रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आप पेंट कर सकते हैं। अब रेफरेंस कहाँ से मिल रहा है, देखिए यहाँ से पूरी तरीके से मुझे रेफरेंस मिल रहा है। अब ये देखिए फ्रेम नंबर मैं अगर सेलेक्ट कर लूँ, ये फ्रेम नंबर मेरा कौन सा है, इलेवन जीरो टू है। फर्स्ट पे आता हूँ, मैं यहाँ पे कर देता हूँ इलेवन जीरो टू। अभी देखिए कैप्स लॉक ऑन ऑफ करता हूँ, देखिए यहाँ पे वैल्यू चेंज था, मैं बोलता आया हूँ जहाँ भी आपको रहे आप इसको रीसेट कर दें, ये है। और देखिए ये भी था, ये भी रीसेट कर लें। अभी देखिए ऑलमोस्ट पूरी तरीके से ये मैच होके आपको मिल जाने वाला है। अभी ओनली ऑन ओनली क्या करना है, हमें ब्रश चलाना है, ऐसे हो गया। और थोड़ा बहुत हो तो मैच करवा लें इसको, काफ़ी दूर का रेफरेंस है तो कितना भी अच्छा ट्रैक करेंगे थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है। देखिए ये पार्ट पूरी तरीके से क्लीन हो गया। अभी वापस से हम इसको, अगर मैं इसको रीसेट कर दूं यहाँ से, ओके, यहाँ सब कुछ रीसेट कर देता हूँ, नेक्स्ट फ्रेम पे चला जाता हूँ। अगर मैं यहाँ पे सॉरी एक फ्रेम हम बैकवर्ड ले लेते हैं, सॉरी, और इनपुट की जगह आउटपुट रख दें, एक फ्रेम बैकवर्ड ले लेते हैं। अभी पेंट करना मान लीजिए मेरे पड़े तो मैं आराम से इस फ्रेम को पेंट कर सकता हूँ। तो ऐसा कुछ नहीं है, आप स्टेप बाय स्टेप जाएं, धीरे धीरे अगर प्रैक्टिस करेंगे तो ये सारी चीज़ें आपकी होने वाली। देखिए ये एज थी, जो कैरेक्टर की एजेस है वहाँ पे आपको थोड़ा संभल के पेंट करना पड़ेगा, बाकी चीज़ें तो आपको एकदम आराम से मिल जाने वाली है। ये देखिए ये फ्रेम हो गया, वापस से आते हैं नेक्स्ट फ्रेम पे। थोड़ा सा मैं क्या बोलता हूँ, जो कैरेक्टर की एजेस रहेंगी उसको आपको बड़े रिलैक्स के साथ पेंट करना है। वापस से एक फ्रेम आ जाते हैं, ये हो गया। और मैं ऑलरेडी ये फ्रेम सोच रहा था ना दिखाऊं, बट मैं सोच रहा था कुछ फ्रेम्स मैं कर रहा हूं तो कंप्लीट ही कर दूं आपके साथ मिलके। ये थोड़ा सा पार्ट बचा हुआ है, अभी देखिए इसके लिए अलग से रेफरेंस हमें लेना पड़ेगा, क्योंकि देखिए कैप्स लॉक ऑन ऑफ कर रहे हैं तो यहाँ से रेफरेंस ऐसा मिल रहा है। ओके, तो आई होप कि जो ये चीज़ें मैं बता रहा हूँ यहाँ से नन कर देता हूँ। अब देखिए ऐसा मेरा वायर रिमूव। आई होप कि जो ये चीज़ें बता रहा हूँ आपको क्लियर हो गई होंगी। अगर आप क्लियर नहीं कर पा रहे हैं तो आप मेरे वीडियो क्या करिएगा, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिएगा, देखिएगा मैं कैसे कर रहा हूँ, वैसे ही आपको परफॉर्म करना है। रीज़न क्या है, शॉर्ट भी आपका सेम होने वाला है, प्रैक्टिस भी आपकी सेम होने वाली है, लेकिन जो मैं बता रहा हूँ वह प्रोसेस कुछ नया होने वाला है। जब थोड़ा सा आप इसके ऊपर काम करेंगे तो एक फाइनल आउटपुट कुछ इस तरीके का आपका निकल के आ जाएगा। ओके, अभी देखिए मैंने इसके ऊपर से भी यहाँ से वायर रिमूव करा हुआ है। ओके, तो आप मैनुअली इस वायर को भी रिमूव कर सकते हैं। तो मुझे ये मैं शॉर्ट भी आपको अटैच करके दूंगा, तो आप मुझे नीचे में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आपने कंप्लीट करा कि नहीं किया, आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो आज की इस क्लास में इतना ही, मिलेंगे अपने इस क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू, ख्याल रखिए।